क्या आपको लगता है कि आज के सरण में सारे पुराने समाजवाजी नेताओं को एक साथ आने की जरूरत है लोग सोचते हैं कि एकॉनमी जो होती है महंगाई जो होती है वो समाज की कॉंडिशन से अलग होती जिस देश में हार्मनी नहीं होती है शांती नहीं होती है उस देश में महंगाई बढ़ेगी उस देश में नफरत बढ़ेगा इकॉनमी चली नहीं सकती है रोजगार मिली नहीं सकती है अगर देश को मजबूत बनाना है तो सबसे जरूरी चीज शांती हर्मनी यह है बीजेपी के लोग सोचते हैं कि नफरत फिला कर लोगों को डरा कर लोगों को मार कर इंडिया की हिंदुस्तान की एकॉनिमी को स्टेंफन किया जा सकते हैं गलत फहिमी में है कि अब लगताद यह कहते रहें कि एकॉनमी कॉलैप्स होने वाली मौजुदा वक्ती सब्दार अभी एक खबर प्रधार मतिन दर्मुदी की बैठक से बाहर निकली है कि जो हालात मौजुदा वक्त में देश के हैं वह हालात श्रिलंका जैसे होते जारे हैं या आप मैं आपक नहीं पूरी जिन्दवी में नहीं देखा है क्योंकि इस देश का जो रोजगार का स्ट्रक्चर है जो रीड की हड़ी है वो तूट गई है जो स्मॉल और मीडियम बिजनस हैं चोटे दुकान चलाते हैं अनिंफॉर्मल सेक्टर जो था यह हमारी रीड की हड़ी है बड़े इकनोमिस सोचते हैं ब्यूरोक्राट सोचते हैं कि इसका कोई मतलब भी नहीं है वो वो दूसरे देशों को देखकर अपना प्लान बनाते हैं प्रदान मंत्री के माइंड में है कि वहीया देखो साउथ कोरीया ने किया किया हमें भी करना चाहिए वो बाहर देखते हैं और वैसे बनना है उस प्रकार से काम नहीं हो सकता है हमें सबसे पहले यह पैचानना है कि हम हों हैं हम हैं क्या और यहां क्या चलता है तो यह रीट की हटी जो इने हमें तोड़ी है इसका रिजल्ट अगले दो, तीन, चार साल में आएगा और भयंकर, भयंकर रिजल्ट है राष्टपटी का चुनाव नजीक है, विपक्षी पाटी के पास उतली संख्या नहीं है, कहा जाना विपक्षी पाटी एक साथ, एक उनाइटेड, एक उमिदवार खड़ा करेंगे, इस तरफ आप लोगों कोछ है? इस पे आज कुछ बात परीच है इस पे अभी मैं कोई कॉमेंट नहीं करूँगा, मैं इसमें जाना नहीं चाहता हूँ टेंपरेरिली, मौडर्न पॉलिटिक्स में, रियालिटी से बचने का तरीका मीडिया है मीडिया को आप छे महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, मीडिया के थुरूँ आप सच्चाई को दबा सकते हो, छुपा सकते हो मगर जब वो सच्चाई युवा के पेट तक पहुँचती है, युवा के माता-पिता के पेट तक पहुँचती है, तो फिर मीडिया उसको नहीं समाई पूरुता है पिछले दो-तीन साल मीडिया ने सच्चाई को छुपाया है हमारे इंस्टिटूशन्स ने, मीडिया ने, बीजेपी के नेताओं ने, आरेसेस ने सच्चाई को छुपागे रखाया है अब आस्ते हस्ते सच्चाई बाहर निकलेगी वही हुआ है स्री लंका में, स्री लंका में सच्चाई बाहर आ गई, हिंदुस्तान में सच्चाई बाहर आई गई, फरक क्या है, हिंदुस्तान को बाटा भी गया है, हिंदुस्तान में अलग-अलग ग्रूप्स बना दिया, पहली एक देश हुआ करता था, अब अलग-अलग देश के अंदर अलग अलग देश बनाती है एक इन लोगों का देश दूसरा इन लोगों का देश तीसरा इन लोगों का देश और इन सब को एक दूसरे से लड़ाए जाता है तो जब ये गर्द आएगा तो हिंसा आएगी अभी मत मानो मेरी बात अभी मत मानो दो-तिन साल रुख जाओ तो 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 एक तरह से उनको इस बात का मैंडेट देता है जो पॉलिसी सरकार लेके आ रही है या पेट्रोल डीजर ल्पी जी एलेक्टोरल मेंडेट क्यों नहीं विपक्स के साथ है क्या आप लोग देज की जनता को कन्नेश करने में विपक्स के साथ है क्या आप लोग देज की जनता को चनल्स करने में अखाता है Because because there is 100% total domination of the instruments of communication of this country Media is 100% controlled CBI, ED these institutions suppress the conversation लॉट्स्पीकर सरकार के हाथ में है पहले क्या होता था लॉट्स्पीकर सरकार के हाथ में होता था उपजिशन के हाथ में होता था कभी समाजवादी के पास चला जाता था कभी कॉंगरिस के पास चला जाता था कभी बीजेपी के पास बीजेपी के पास अब क्या है अब लॉ जवाब यह है कि इस कंट्रोल को बाइपास कैसे किया जाए और आप देखना जब सच्चाई लोगों को पेट में लगेगी तो यह आपका जो एम्प्लिफायर है लाउट स्पीकर है यह फेल हो जाए अखरी सवाल यह अभी हाल में ही सरभ यादो जी शामिल हुए थे आज कि एक साथ आना चाहिए ठीक राजपती चुनाओ को लेकर अभी आप लोगों ने पैर नहीं किया है चौबीस का लोग सबा चुनाओ बहुत दूर नहीं है क्या विपक्स की एक जूटता के लिए कोई प्लान है कॉंग्रेस के विपक्स को बिल्कुल विपक्स को जो भी आर चाहिए इस पर चर्चा हो रही है और इसको डिवलप करने की ज़रू है चाइनीज टेट हैकर जहें वह पावर ब्रिस जो लटाफ में उसको तार्गिट किया और उन्होंने वहां पर मुव्मेंट फिर से देखी लिए है तो क्या कहते है कि चाइना पर मुद्दे के ओपर किनलियु चाइना के मुद्धे पर डिबेट आन नहीं होगी कि मुद्दे पे डिबेट बावन में नहीं हो पि Stro recursos ने मीं खेंटों में अधिकर पया बामें पै我크 की कि युकरेन में ए उक्रेन का प्रिंसेप्ल क्या आप ने सोचा युकेरिन का पिंसेपल क्या है युक्रेवेन का प्रिंसिप्ल यह है कि रूस कहता है कि हम रुट युक्रेवन की टेरिटोरियलिटि को नहीं मानते हैं हम जो टॉन्बैस ही जिन है उसको हम प्राइश्रेवान नहीं मानते हैं उस बेसिस पे रूस ने युक्रेन पर आक्रमन किया आक्रमन का लक्ष क्या है युक्रेन और नेटो युक्रेन और युनाइटेज स्टेट्स का जो अलायंस है उसको तोड़ने का लक्ष है लॉजिक सही यही प्रिंसिपल चाइना हिंदुस्तान में अप्लाय करता है जैसे उधर उन्होंने का है लुगांस को डॉनेस्क आपका नहीं है चाइना कह रहा है लदाक और अरुनाचल आपका नहीं है और उन्होंने अपनी ट्रूप्स वहां पर बैठा रखी है है सरकार इसको अग्नौर कर रहा है मगर मौड़ल उदर है वह मौड़ल यहां भी अपलाइ किया जा कि वह पर शत्रता है तो अ कि μας अपश्रकार झाल